नमस्कार, मैं Basanti Sahu मॉम्स किचन में आपका स्वागत करती हूँ।
मैं इस चैनल में आपके लिए बहुत ही इजी और यूनिक रेसिपी लेकर आती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले वो आपको मिले।
बेसन का कतरा बनाने के लिए हमें इन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। एक कटोरी घी, एक कटोरी शक्कर, दो कटोरी बेसन, और दो कटोरी बेसन है तो चार कटोरी पानी लगेगा, एक कटोरी शक्कर और एक कटोरी घी। इतना नहीं ज़रूरत पड़ेगा तो थोड़ा सा बचा लेंगे। चलिए बनाते हैं। कढ़ाई में घी डाल देंगे, इतना बचा लिए हैं, और इसमें दो कटोरी बेसन डाल देंगे और बेसन को डाल के अच्छी तरह से इसे फ्राई करेंगे और इसे छोड़ना नहीं है, पलटते रहना है। और पलटते पलटते देखिए ब्राउन होते तक फ्राई कर लिया है और बहुत ही खुशबू आने लग गया है। और इस प्रकार फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद में ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने पर एक कटोरी शक्कर और चार कटोरी पानी डाल देंगे। दो डबल होना चाहिए, दो कटोरी बेसन है तो चार कटोरी इसे पानी डाल रहे हैं। और अच्छे तरह से इसे पहले मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें एक भी लम्स मत रहे। उसके बाद में फिर सभी को इस प्रकार से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद में अब सब मिक्स हो गया तो अब गैस ऑन कर लेते हैं और गैस ऑन करके इसे चढ़ा देते हैं और फिर इसे पलटते रहेंगे और देखते ही देखते ये बनने के लिए तैयार हो जाता है। देखिए बहुत जल्दी मोटा हो जाता है और कढ़ाई के छोड़ते तक इसे पका लेना है। उसके बाद में फिर थाली में घी डाल के उसमें डाल देंगे और आधा घंटा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा हो जाने पर सभी को इस प्रकार से काट लेंगे। अब बेसन का कतरा तैयार हो गया है और इस प्रकार से बहुत ही जल्दी बन जाता है और इसे हलवा की तरह भी रख सकते हैं और इस प्रकार बर्फ़ी भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार से बनाइए, खाइए। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि बेसन के कतरा कैसे लगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिए। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।